नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, हम लूसेंट को टॉपिकवाइज पढ़ रहे थे और आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे दो महत्वपूर्ण टॉपिक्स की। सबसे पहले हम 16 महाजनपदों के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ से भी काफ़ी सारे प्रश्न बन सकते हैं हमारे Exam के अंदर। इनसे राजधानी से रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं, साथ ही कौन सा महाजनपद कहाँ स्थित था वो प्रश्न भी बनते हैं कि कौन सा महाजनपद भारत के बाहर स्थित था, दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद कौन सा था, तो वो प्रश्न यहाँ से बनते हैं। साथ ही कौन सा महाजनपद जो किसी चीज़ के लिए प्रसिद्ध था उसके बारे में भी पूछा जाता है। तो पहले 16 महाजनपदों के बारे में बात करेंगे और फिर बात करेंगे Magadh राज्य का जो उत्कर्ष हुआ था, कैसे वहाँ पे विभिन्न जो राजवंश थे, चाहे वो Haryak vansh हो, फिर शिशुनाग वंश और फिर Nanad vansh, उनके बारे में यहाँ पे बात करेंगे डिटेल में। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। आपको बहुत अच्छे से यहाँ पे समझ में आने ये वाला है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम महाजनपदों की बात करें तो देखिए, महाजनपद थे क्या? हमने जब ऋग्वैदिक काल या वैदिक सभ्यता के बारे में पढ़ा तो आपने वहाँ पे पढ़ा था कि जो शुरुआत में आर्य लोग थे वो किस में निवास करते थे? वो कबीलों में निवास करते थे। इनके कबीलों को जन कहा जाता था। लेकिन जैसे जैसे इनका विकास हुआ ये जन जो थे ये बड़े होने लगे और ये जनपद कहलाने लगे। ठीक है, धीरे धीरे जनपद से ये क्या बन गए? महाजनपद बन गए। तो प्राचीन काल में लगभग छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जो पूरा भारत था, अखंड भारत, यह 16 महाजनपदों में विभाजित था। तो चलिए इनके बारे में जानते हैं। अगर हम बात करें 16 महाजनपदों के बारे में तो इनकी जानकारी कहाँ से मिलती है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में बनता है। तो देखिए, इन 16 महाजनपदों की जानकारी हमें अंगुत्तर निकाय से मिलती है। ये एक बौद्ध ग्रंथ है। ठीक है, तो अगर प्रश्न बनेगा किस बौद्ध ग्रंथ से हमें 16 महाजनपदों की जानकारी मिलती है, वो है अंगुत्तर निकाय। लेकिन अगर जैन ग्रंथ पूछेगा तो भगवती सूत्र या भगवती सूत्र से हमें इन 16 महाजनपदों की जानकारी मिलती है। तो दोनों आपको याद रखना है, आपको देखना है पूछ क्या रहा है। अगर बौद्ध ग्रंथ पूछेगा अंगुत्तर निकाय, अगर जैन ग्रंथ पूछेगा भगवती सूत्र। ठीक है, चलिए अब इनकी राजधानी के बारे में बात करते हैं और इनसे जुड़े हुए कुछ तथ्यों के बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं अंग महाजनपद। अंग महाजनपद इंपॉर्टेंट है, इसकी कैपिटल पूछी जाती है पेपर के अंदर। इसकी जो राजधानी थी वो थी चंपा, और इस चंपा का जो प्राचीन नाम था वो था मालिनी। तो आपको ये भी याद रखना है, चंपा का प्राचीन नाम क्या था? मालिनी था। ठीक है, तो अंग महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? ये चंपा में थी। ठीक है, ये महाजनपद कहाँ था? तो ये वर्तमान में बिहार के अंदर था। Magadh की बात करें तो ये भी बिहार में था और इसकी राजधानी की बात करें तो गिरिब्रज या राजगृह इसकी शुरुआती राजधानी थी। ठीक है, आपको दोनों याद रखना है। अगला है वज्जी महाजनपद। वज्जी महाजनपद से हमारे दो प्रश्न यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट पूछे जाते हैं। पहला, इसकी राजधानी के बारे में। तो वज्जी महाजनपद की जो राजधानी थी ये वैशाली, विदेह या मिथिला, इनमें से आपको कोई भी ऑप्शन में देखने को मिल सकता है। मैक्सिमम आपको वैशाली ही देखने को मिलता है। तो वज्जी महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? वैशाली में थी और यह विश्व का सबसे पहला गणतंत्र यहीं पर स्थापित किया गया था। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपको प्रश्न बने विश्व में सर्वप्रथम गणतंत्र कहाँ स्थापित किया गया, तो वज्जी महाजनपद में ही यहाँ पे गणतंत्र बनाया गया था। ठीक है, यहाँ पे 8 कुल थे, यानी कि आप बोल सकते हो 8 छोटे छोटे एरिया थे, उनको मिलाकर एक बड़ा महाजनपद बनाया गया जो कि वज्जी था, ठीक है। अगला है यहाँ पे हमारा जो अगला महाजनपद है वो है काशी। काशी महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? ये वाराणसी में थी, ठीक है। वत्स महाजनपद ये भी बहुत बार पूछा जाता है, इसकी राजधानी कौशाम्बी में थी, ठीक है। कौशल की बात करें, कौशल महाजनपद की, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। जब हमने बौद्ध धर्म के बारे में बात करी थी तो हमने वहाँ पर पढ़ा था कि महात्मा बुद्ध ने जो अपने सर्वाधिक उपदेश दिए थे वो कौशल की राजधानी श्रावस्ती में ही दिए थे। एक बात तो आपको ये याद रखनी है। दूसरा, कौशल की राजधानी श्रावस्ती है, ये आपको याद है। बुद्ध के समकालीन जो यहाँ के शासक थे उनका नाम था प्रसेनजीत, ठीक है। तो देखिए जहाँ पे बुद्ध ने सबसे ज़्यादा अपने उपदेश दिए तो उसके बारे में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए, उसकी राजधानी भी और उस समय वहाँ का शासक कौन था, तो प्रसेनजीत वहाँ के शासक थे। अगला महाजनपद है अवंती, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जब हम मौर्य काल पढ़ेंगे, Maurya vansh पढ़ेंगे, तो आपने वहाँ पे पढ़ा होगा कि जब जो अशोक थे वो जब शासक बने उससे पहले वो कहाँ के राज्यपाल थे? वो अवंती का ही राज्यपाल थे, ठीक है। अवंती की राजधानी कहाँ है? तो उज्जैन या महिष्मती ये अवंती की राजधानी थी, ठीक है। और इनके यहाँ पे जो बुद्ध के समकालीन राजा थे उनका नाम था प्रगोत। इसके बारे में भी हम आगे बात करेंगे जब हम Haryak vansh को पढ़ेंगे, वहाँ पे इनके बारे में देखेंगे, ठीक है। अगला है सूरसेन। सूरसेन महाजनपद की राजधानी कहाँ है? तो इसकी राजधानी मथुरा के अंदर है। इंपॉर्टेंट प्लेस है मथुरा, तो आपको ध्यान रखना है मथुरा महाजनपद नहीं था, महाजनपद की राजधानी थी। और कौन से महाजनपद की राजधानी थी? तो यह सूरसेन महाजनपद की राजधानी थी। अगला है कुरु महाजनपद, तो इसकी राजधानी इंद्रप्रस्थ है। काफ़ी आसान है, आप इसको करेक्ट कर सकते हैं। मत्स्य महाजनपद, इसकी राजधानी थी विराटनगर, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और मत्स्य जो ये महाजनपद था ये राजस्थान की साइड पड़ता था और राजस्थान में पड़ने वाला ये एकमात्र महाजनपद था। जैसे हमने ऊपर अवंती के बारे में बात करी तो अवंती महाजनपद ये मध्य प्रदेश में पड़ता था, ठीक है, और मध्य प्रदेश में आने वाला ये एकमात्र महाजनपद था। अगर आपको बात करें कि सबसे ज़्यादा महाजनपद वर्तमान में किस राज्य में स्थित थे तो ये यूपी के अंदर थे, ठीक है। उत्तर प्रदेश में 8 महाजनपद स्थित थे, ठीक है, इसके बारे में भी आगे बात करते हैं। अगला है मल जो महाजनपद था इसकी, तो मल महाजनपद की राजधानी कुशावती थी या कुशीनगर भी इसको कहा जाता है। और इम्पॉर्टेंट है क्योंकि यहीं पर कुशीनगर में ही जो महात्मा बुद्ध थे उनको महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई थी, ठीक है। तो किनके जनपद में हुई, महाजनपद में? तो मल शासक यहाँ पे शासन कर रहे थे। अगला है पांचाल महाजनपद। पांचाल महाजनपद की अगर हम बात करें तो इसकी राजधानी अहिचित्र भी मिलती है कहीं पर और कहीं पर काम्पिल्य मिलती है। इंपॉर्टेंट काम्पिल्य वाली है, आपको ये वाली याद रखनी है, ठीक है, लेकिन ये भी पूछी जा सकती है। तो पांचाल महाजनपद की राजधानी काम्पिल्य में थी और इसी महाजनपद को वैदिक सभ्यता का श्रेष्ठ प्रतिनिधि कहा जाता है। तो फैक्ट बेस पे क्वेश्चन बन सकता है, किस महाजनपद को वैदिक सभ्यता का श्रेष्ठ प्रतिनिधि कहा जाता है? तो वो है पांचाल महाजनपद। राजधानी कहाँ है? काम्पिल्य।
अगला है चेदी महाजनपद। चेदी महाजनपद की बात करें तो इसकी राजधानी शक्तिमती इसकी राजधानी थी, ठीक है। गांधार जो हमारा महाजनपद है, अगर हम इसकी बात करें तो देखिए जो ये गांधार महाजनपद है और कंबोज महाजनपद है, ये दोनों महाजनपद वर्तमान में भारत से बाहर हैं। तो आपको ध्यान रखना है, अगर पूछेगा भारत से बाहर महाजनपद कौन से हैं तो वो हैं, एक है हमारा गांधार जिसकी राजधानी तक्षशिला थी और इसकी स्थापना किसने करी थी तक्षशिला की, तो इसकी स्थापना तक्ष ने करी थी जो कि लक्ष्मण के पुत्र थे, ठीक है। रामायण में जो लक्ष्मण थे उनके पुत्र का नाम था तक्ष, उन्होंने ही तक्षशिला की स्थापना करी थी और बाद में ये राजधानी बनी किसकी, गांधार महाजनपद की, ठीक है। और एक और महाजनपद था भारत के बाहर, इसका नाम था कंबोज, ठीक है। इसकी राजधानी हाटक या राजपुरा थी, ये भारत के बाहर है इसलिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और यह श्रेष्ठ घोड़ों के लिए प्रसिद्ध था। जैसे हमने ऊपर बात करी वैदिक सभ्यता का प्रतिनिधि किसको माना जाता है, वो माना जाता है पांचाल को, ठीक है। उसी प्रकार आपको पूछेगा श्रेष्ठ घोड़ों के लिए कौन सा महाजनपद प्रसिद्ध था, तो वो था कंबोज, ये भी भारत के बाहर स्थित था, ठीक है। अगला और अंतिम है हमारा यहाँ पे अश्मक महाजनपद। अश्मक महाजनपद की राजधानी की अगर हम बात करें तो ये थी पोटली या पोतन, दोनों में से आपको कोई भी ऑप्शन में मिल सकता है तो आपको दोनों याद रखने हैं। ये अश्मक महाजनपद की राजधानी थी और यह दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद था, ठीक है। वर्तमान की बात करें तो ये आंध्र प्रदेश की साइड पड़ता था, ठीक है, आंध्र प्रदेश में ये आता है अश्मक या फिर अश्मक या इसकी जो राजधानी है वो है पोटली या पोतन, दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद है, ठीक है। अब अगर हम महाजनपदों की कुल संख्या की बात करें तो देखिए 16 महाजनपद हैं। हमने बात करी यूपी के अंदर कितने महाजनपद हैं, यूपी में कुल 8 महाजनपद आते हैं, सर्वाधिक पूछेगा यूपी में। उसके बाद कहाँ आते हैं, उसके बाद बिहार में आते हैं, बिहार में 3 महाजनपद आते हैं इंपॉर्टेंट। कौन कौन से आते हैं, देखिए Magadh, वज्जी और अंग, ये 3 महाजनपद हैं जो बिहार के अंदर आते हैं। इसके अलावा एक हमारा मध्य प्रदेश में आता है, एक हमारा राजस्थान के अंदर आता है और एक हमारा दक्षिण भारत में आता है। तो अगर आप इनकी संख्या करें तो कितने होते हैं, ये 8 और 3 11, 12, 13 और 14 महाजनपद होते हैं और 2 महाजनपद भारत के बाहर आते हैं जो हमने अभी पढ़े। तो ये थे फ्रेंड्स हमारे महाजनपदों के बारे में और उनसे जुड़े हुए जो प्रश्न बनते हैं वो हमने यहाँ पर देखे। तो आपको ध्यान हो गया होगा गणतंत्र कौन सा वाला महाजनपद था, वज्जी महाजनपद था, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं कि कैसे इन महाजनपदों में से इन 16 महाजनपद जब ये थे तो Magadh का उत्कर्ष हुआ और कैसे Magadh पे अलग अलग राजवंश आके यहाँ पे स्थापित हुए और Magadh इन सभी महाजनपदों में सबसे ज़्यादा शक्तिशाली बन गया। सबसे पहले बात करते हैं Magadh के प्राचीनतम जो वंश था उसके संस्थापक के बारे में। देखिए Magadh के बारे में जो थोड़ी बहुत जानकारी मिलती है महाभारत में मिलती है, ठीक है, और उसमें ज़्यादा जानकारी नहीं है, केवल ये बताया गया है कि Magadh पर एक शासन जो कर रहा था उसका नाम बृहद्रथ था, ठीक है। तो बृहद्रथ इसके सबसे प्राचीन वंश का संस्थापक माना जाता है Magadh के ऊपर, ठीक है।
और इसकी राजधानी उस समय गिरिब्रज में थी। और बाद में जो जरासंध हुआ, जिसने श्री कृष्ण के साथ काफ़ी बार युद्ध करा, लगभग 17-18 बार इसने श्री कृष्ण से युद्ध करा, तो वो इसी का पुत्र था। इसके बारे में केवल इतनी जानकारी मिलती है। प्रॉपर जानकारी जो हमें मिलनी शुरू होती है वो Haryak vansh के साथ शुरू होती है। ठीक है, तो बस आपको इतना ध्यान रखना है यहाँ पर कि Magadh के प्राचीनतम वंश का संस्थापक कौन था, तो वो था बृहद्रथ। ठीक है, और इसकी राजधानी गिरिब्रज थी और पुत्र इसका जरासंध था। ठीक है, अब बात करते हैं वंशों की। सबसे पहला वंश जो Magadh की गद्दी पर स्थापित हुआ वो था Haryak vansh. चलिए Haryak vansh के बारे में कुछ विभिन्न तथ्य हैं उनको देखते हैं। Haryak vansh की बात करें तो यह 544 बीसी में यहाँ पर यह स्थापित हुआ। 544 ईसा पूर्व में बिंबिसार ने, जो कि बौद्ध धर्म का अनुयायी था, Haryak vansh की स्थापना करी। क्वेश्चन बनता है Magadh पर Haryak vansh की स्थापना किसने करी, तो ये बिंबिसार ने करी। कंफ्यूज नहीं होना है, एक है बिंबिसार, एक है बिंदुसार। बिंदुसार चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र होगा, जो हम आगे पढ़ेंगे बाद में। अभी यहाँ पे हमें बिंबिसार पढ़ना है। ठीक है, ये बौद्ध धर्म का अनुयायी था, यानी कि बौद्ध धर्म को मानता था। इसके अन्य नाम की बात करें तो इसे श्रेणिक के नाम से भी जाना जाता है। पूछा जा सकता है किस Magadh के शासक को श्रेणिक के नाम से जाना जाता है, तो वो है बिंबिसार। एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ये जो Haryak vansh है इसे पितृहंता वंश के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, क्योंकि इस वंश के अंदर अधिकतम जो शासक आएंगे, इस जो इसके बाद आएगा, जैसे अजातशत्रु आएगा वो अपने पिता की हत्या करेगा, फिर उसका जो पुत्र आएगा वो अपने पिता की हत्या करेगा, तो Haryak vansh को पितृहंता वंश के नाम से भी जाना जाता है। इसकी राजधानी की बात करें तो इसने राजगृह का निर्माण करवाया और राजगृह को इसने अपनी राजधानी बनाया था। ठीक है, कहा जाता है कि जो ये राजगृह इसने बनवाया था, इसका जो मुख्य वास्तुकार था उसका नाम महागोविंद था। तो प्रश्न पूछा जा सकता है कि राजगृह का वास्तुकार कौन था? महागोविंद। ठीक है, इसके बाद बात करें तो Haryak vansh का जो ये संस्थापक था बिंबिसार, इसने अंग महाजनपद को Magadh में मिला दिया था। ठीक है, तो अंग महाजनपद को Magadh में किसने मिलाया? बिंबिसार ने मिलाया। और इसने वहां के जो शासक थे ब्रह्मदत्त, उसको हराकर अंग को महाजनपद में मिला दिया था, Magadh महाजनपद में मिला दिया था। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है कि किसने किस महाजनपद को Magadh में मिलाया। ठीक है, तो अंग को किसने मिलाया? अंग की राजधानी हमने ऊपर पढ़ी चंपा थी। ठीक है, पहला शासक जिसने प्रशासनिक व्यवस्था पर जोर दिया, तो भारत का पहला शासक था बिंबिसार, जिसने प्रशासनिक व्यवस्था यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव जो शक्तियां थी उनके ऊपर बल दिया, जो लोकल प्रशासन है उसके ऊपर बल दिया। ठीक है, वो कौन था? बिंबिसार। वैवाहिक संबंधों द्वारा साम्राज्य का विस्तार किया, किसने किया? यह ये किया बिंबिसार ने। ठीक है, इसने कुछ प्रमुख विवाह करे ताकि इसके जो अन्य महाजनपद थे उनके साथ मैत्रीपूर्ण संबंध बन सके। कौन कौन से विवाह इसने? कौशल जो महाजनपद था वहाँ की जो राजकुमारी थी वहाँ से इसने विवाह किया। ठीक है, इसके अलावा जो वैशाली महाजनपद था, वैशाली यानी कि वज्जी महाजनपद, वहाँ की राजकुमारी से इसने शादी करी, विवाह किया। और फिर एक और महाजनपद था वहाँ के भी राजकुमारी से इसने विवाह किया। तो वैवाहिक संबंधों द्वारा साम्राज्य विस्तार करने वाला पहला शासक कौन था? बिंबिसार था। ठीक है, अगला है राजकीय वैद्य। तो इसके दरबार में इसका एक राजकीय वैद्य रहता था जिसका नाम था जीवक। बहुत बार पूछा जाता है कि जीवक किसके दरबार में रहता था, तो ये बिंबिसार के दरबार में रहता था, ठीक है। बहुत प्रसिद्ध ये राजकीय एक वैद्य था। और जब अवंती के राजा, जब हमने बात करी थी पीछे अवंती के बारे में, तो उसके राजा का नाम था प्रदोत, ठीक है। प्रदोत जब पांडु रोग से ग्रसित हुए तो बिंबिसार ने इस जीवक को इनकी सेवा में भेजा था। तो ये भी पूछा जाता है कि बिंबिसार ने जो जीवक था उसको किसके पास भेजा था सेवा के लिए, तो वो भेजा था अवंती के राजा के पास, ठीक है। इसके अलावा जब महात्मा बुद्ध बीमार पड़े थे तो उनकी सेवा में भी जीवक को भेजा गया था बिंबिसार की तरफ से। तो आपको यहाँ से दो प्रश्न बनते हैं। पहला, जीवक किन किन की सेवाओं में गया? इन दोनों की सेवाओं में गया, ठीक है। किसके दरबार में रहता था? बिंबिसार के दरबार में रहता था। और एक प्रश्न ये बनता है कि बिंबिसार किसके समकालीन था, यानी कि महात्मा बुद्ध के समकालीन शासक कौन था? बिंबिसार था, ठीक है। अगर हम हत्या की बात करें तो बिंबिसार की हत्या उसके पुत्र अजात शत्रु ने 493 बीसी में कर दी थी, ठीक है। तो पूछा जाता है बिंबिसार की हत्या किसने करी? अजात शत्रु ने। और अजात शत्रु के बारे में एक और प्रश्न बनता है कि ऐसा कौन सा Magadh का शासक था जिसने गद्दी प्राप्त करने के लिए अपने पिता की हत्या करी और जब गद्दी गंवाई तो उसके पुत्र ने ही उसकी हत्या करी थी, तो वो कौन था? वो अजात शत्रु ही था, ठीक है। अब अजात शत्रु के बारे में बात करेंगे। देखिए अजात शत्रु की बात करें तो इसका जो उपनाम था इसे कुणिक के नाम से भी जाना जाता है। बहुत बार प्रश्न बनता है कि किस Magadh के शासक को कुणिक के नाम से जाना जाता है, वो है अजात शत्रु। इसने अपने पिता बिंबिसार की हत्या करी, किसके कहने पर इसने यह करा था? तो देवदत्त जो कि महात्मा बुद्ध के चचेरे भाई थे, उनके कहने पर जो अजात शत्रु था इसने बिंबिसार की हत्या की थी। तो प्रश्न बन सकता है अजात शत्रु ने किसके सुझाव पर या किसके कहने पर बिंबिसार की हत्या करी, वो थे देवदत्त, ठीक है। और ये कौन थे? महात्मा बुद्ध के चचेरे भाई। इसके बाद बात करें तो ये जो अजात शत्रु था ये शुरुआत में जैन धर्म का मानता था, लेकिन बाद में ये बौद्ध धर्म को मानने लगा था, ठीक है। जैसे इसका पिता था वो भी बौद्ध धर्म को मानता था, ये शुरुआत में जैन को मानने लगा था, लेकिन बाद में फिर ये इसको मानने लगा था, ठीक है, बौद्ध को। इसने राजगृह के अंदर जो कि राजधानी थी Magadh की, वहां पर इसने एक विशाल स्तूप का निर्माण करवाया। तो प्रश्न बनता है राजगृह में विशाल स्तूप का निर्माण किसने करवाया? अजात शत्रु ने। इसकी वैशाली विजय में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी वर्षाकार ने। देखिए वर्षाकार इसका एक मंत्री था, आमात्य था इसका, और इसकी सहायता से इसने जो वैशाली राजधानी थी, किसकी राजधानी थी? अभी हमने पीछे बात करी, वज्जी महाजनपद की राजधानी थी। तो इसकी सहायता से इसने इसके ऊपर विजय प्राप्त कर ली थी। इसने किया क्या था, ये वैशाली के अंदर घुस गया और वहाँ की जो पूरा बोला जाता है कि जो अंदर शासन प्रशासन था आपस में ही उनको आपस में लड़वा दिया। किसने? वर्षाकार ने। तो इसीलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है वर्षाकार किस Magadh शासक का मंत्री था, तो ये अजात शत्रु का था, ठीक है। शुरू में ये जैन था जैसे हमने बात करी, लेकिन बाद में ये बौद्ध बन गया था और इसी के शासनकाल में महात्मा बुद्ध की मृत्यु होती है 483 ईसा पूर्व में, और उसी साल आयोजित होती है पहली बौद्ध संगीति। तो प्रश्न बनता है प्रथम बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में आयोजित की गई थी? ये की गई थी अजात शत्रु के शासनकाल में, ठीक है।
और इसकी अगर हम हत्या की बात करें तो 461 बीसी में इसकी हत्या इसी के पुत्र उदयन, या कहीं पर इसको उदयन भी कहा जाता है, तो इसके पुत्र उदयन या उदयन ने इसकी हत्या कर दी थी। किसकी हत्या? अजातशत्रु की हत्या, ठीक है। अब गद्दी पर बैठेगा उदयन, ठीक है। उदयन की बात करें तो ये जैन धर्म को मानता था। प्रश्न बन सकता है उदयन किसको मानता था? जैन धर्म को ये मानता था। बौद्ध ग्रंथों में इसे पितृहंता के नाम से जाना गया है और जैन ग्रंथों में इसे पितृभक्त कहा गया है। तो यहाँ से भी इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके बन सकते हैं कि उदयन को बौद्ध ग्रंथ में क्या कहा गया है और जैन ग्रंथ में क्या कहा गया है, दोनों आपको याद रखना है, ठीक है। यहाँ पे पितृहंता कहा गया है यानी कि पिता की हत्या करने वाला, और यहाँ पे पितृभक्त इसको कहा गया है, ठीक है। उदयन से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है वो बनता है कि पाटलिपुत्र की स्थापना किसने करी? तो पाटलिपुत्र की स्थापना करी उदयन ने और इसे Magadh की राजधानी बनाया उदयन ने, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, उदयन से ये दो या तीन प्रश्न ये काफी इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं Haryak vansh के अंतिम शासक की। तो Haryak vansh का अंतिम शासक था नागदशक, ठीक है। और इसकी हत्या इसी के आमत्य ने, जो इसका मंत्री था शिशुनाग, इसने इसकी हत्या कर दी थी। तो Haryak vansh के अंतिम शासक नागदशक की हत्या किसने करी? शिशुनाग ने करी। और उसके बाद उसने अपना एक नया वंश चलाया जिसे शिशुनाग वंश के नाम से हम पढ़ते हैं। तो चलिए अब बात करेंगे शिशुनाग वंश की। यहाँ से ज़्यादा प्रश्न नहीं बनते हैं, कुछ प्रश्न हैं उनको देख लेते हैं। देखिए 412 ईसा पूर्व में शिशुनाग ने, जो इसका राजा था उस समय नागदशक, उसकी हत्या कर दी और अपना एक नया वंश चलाया शिशुनाग वंश, ठीक है। इसने अपनी राजधानी वैशाली को बनाया। देखिए पहले Magadh की राजधानी कहाँ थी? गिरिब्रज थी शुरुआत में जब बृहद्रथ था, लेकिन जब प्रॉपर हमें इतिहास की जानकारी मिलनी शुरू होती है Haryak vansh से, तो इनकी राजधानी कहाँ थी? राजगृह। राजगृह से इनकी राजधानी कहाँ गई? पाटलिपुत्र गई। और पाटलिपुत्र से अब राजधानी कहाँ चली गई है? वैशाली चली गई है। आपको क्रम भी याद रखना है, ठीक है। इसने क्या करा फिर? अवंती को Magadh के अंदर मिला दिया था। ऊपर हमने बात करी अंग को किसने मिलाया? बिंबिसार ने। वैशाली को किसने मिलाया? अजात शत्रु ने। अवंती को Magadh में किसने मिलाया? शिशुनाग ने, ठीक है। शिशुनाग के बाद उसका पुत्र जो था कालाशोक, ये राजा बना। और इसके काल से हमें केवल एक प्रश्न देखने को मिलता है कि द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? तो ये द्वितीय बौद्ध संगीति कालाशोक ने ही आयोजित करवाई थी और यह वैशाली में आयोजित हुई थी, ठीक है। तो दूसरी बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? यह वैशाली में हुआ था, ये आपको याद रखना है, 383 ईसा पूर्व में, ठीक है। और जो ये कालाशोक था इसने क्या करा फिर? इसने राजधानी पुनः पाटलिपुत्र ले गया था। वैशाली कौन लाया था? शिशुनाग। और ये शिशुनाग जो ये राजधानी थी वैशाली से वापस कहाँ ले गया? पाटलिपुत्र। कौन लेके गया? कालाशोक, ठीक है। इसके बाद इस वंश का अंतिम शासक आया नंदीवर्धन। नंदीवर्धन की जैसे ही मृत्यु हुई, Magadh के ऊपर एक नया वंश यहाँ पे स्थापित हुआ जिसको हम कहते हैं Nanad vansh. ये हमारे लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
तो उम्मीद करता हूं आपको अभी शिशुनाग वंश भी यहाँ पे जो जो प्रश्न बन सकते हैं वो सारे मैंने आपको यहाँ पर बता दिए। चलिए अब बात करते हैं नन्द वंश की। नन्द वंश की बात करें तो भारत के पहले साम्राज्य निर्माता के रूप में जाना जाता है नन्द वंश को। तो ये आपको ध्यान रखना है किस वंश को भारत का पहला साम्राज्य निर्माता कहा जाता है, वो है नन्द वंश। ठीक है, इसके संस्थापक कौन थे? तो महापद्मनंद इसके संस्थापक थे। बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली या आप बोल सकते हो महान ये शासक रहे थे नन्द वंश के। ठीक है, ये पहला गैर क्षत्रिय राजा था या राजवंश था। Magadh के ऊपर अभी तक जितने भी शासक बने या जितने भी वंश आए, चाहे वो Haryak vansh हो, शिशुनाग वंश हो, वो सारे क्षत्रिय थे। ये पहला गैर क्षत्रिय राजवंश था। ठीक है, इनका स्रोत जो मिलता है नन्द वंश के बारे में जैन साहित्यों से इनकी जानकारी मिलती है। इसके अलावा पुराणों में भी इनकी जानकारी मिलती है। ठीक है, किस जाति के थे? तो नाई जाति से ये संबंधित थे। नन्द वंश का जो ये महापद्मनंद था ये किस जाति का था? ये नाई जाति के थे। ठीक है, इसको द्वितीय परशुराम के नाम से भी जाना जाता है। तो प्रश्न बनता है किस राजा को, Magadh के किस शासक को द्वितीय परशुराम के नाम से जाना जाता है? तो वो माना जाता है महापद्मनंद को। ठीक है, पुराणों में इसे परशुराम का दूसरा अवतार कहा गया है। ठीक है, इसने क्या किया था? क्षत्रियों का नाश करने वाला भी महापद्मनंद को कहा जाता है। देखिए क्षत्रिय तो था नहीं, गैर क्षत्रिय था। जब ये शासक बना तो जिस प्रकार से परशुराम जी ने क्या करा था, क्षत्रियों का उनको मारना शुरू करा था, उसी प्रकार इसने भी क्षत्रियों का नाश किया था। तो इसी को क्षत्रियों का नाश करने वाला भी कहा जाता है। इसके अलावा इसने एक राठ की उपाधि भी धारण करी थी। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं, इसने कलिंग पर भी आक्रमण किया, जिसके ऊपर बाद में अभी अशोक भी आक्रमण करेगा। तो महापद्मनंद ने भी कलिंग के ऊपर आक्रमण करा और वहां से एक जैन मूर्ति थी, जिनसेन की मूर्ति। ठीक है, जैन गुरु थे उस समय जिनसेन, तो इनकी मूर्ति कलिंग से Magadh में कौन लेकर आया? महापद्मनंद ही लेकर आया था। ठीक है, इसके बाद इस वंश का अंतिम शासक हुआ घनानंद। देखिए नंद वंश के अंदर कुल शासक की अगर हम बात करें तो कुल शासक हुए 10, लेकिन जानकारी केवल 2 के बारे में मिलती है, एक पहला और एक आखिरी। ठीक है, तो पहला हमने बात करी महापद्मनंद, उसकी हमने उपाधियों को देखा, उसके हमने कार्यों को देखा। अंतिम जो इनका शासक था नंद वंश का, वो था घनानंद। ठीक है, घनानंद, और यह सिकंदर के समकालीन था, ये भी आपको याद रखना है। बहुत बार प्रश्न बनता है सिकंदर के समकालीन जो Magadh का शासक था वो कौन था, तो वो था घनानंद। नंद वंश का अंतिम शासक था और बाद में इसी घनानंद को हराकर चंद्रगुप्त मौर्य Magadh के ऊपर Maurya vansh की स्थापना करता है। इसके बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे। तो आज की वीडियो में हमने बात करी पहले महाजनपदों के बारे में, उसके बाद हमने महाजनपद जो Magadh है उसके ऊपर कौन कौन से वंश आए उनको हमने बात करी। देखिए आपको दो बातें याद रखनी है, एक आपको Magadh की राजधानी का क्रम याद रखना है और दूसरा इन वंशों का क्रम याद रखना है। सबसे पहले कौन सा वंश आया? Haryak vansh. उसके बाद कौन सा वंश आया? शिशुनाग वंश। उसके बाद कौन सा वंश आया? नन्द वंश। और अब कौन सा आएगा? Maurya vansh. ठीक है, तो इन चारों का आपको क्रम भी याद रखना है। अगले वीडियो में हम बात करेंगे सिकंदर के आक्रमण की। ठीक है, सिकंदर ने कैसे भारत पर आक्रमण किया, कौन कौन से उस समय स्थानीय राजा थे जिन्होंने इसकी मदद करी, सिकंदर के आक्रमण की बात करेंगे और कुछ विदेशी आक्रमणों की बात करेंगे और फिर उसके बाद हम चलेंगे मौर्य राजवंश के बारे में, जिसको हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो ये फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you friends.